ओम नमः शिवाय, जय महाकाल। जो लोग मकान बनाने की इच्छा में है, दुकान बनाने की इच्छा में, वो अक्सर पांच ईंटें अपनी नींव में जरूर रखवाते हैं। तो क्या आप जानते हैं कि पांच ईंटें ही नींव में क्यों रखी जाती हैं? क्यों कुछ लोग अपनी नींव में नाग नागिन के जोड़े को रखते हैं? क्या आप भी चाहते हैं कि जब आपका घर बने तो आपके घर की दीवारें चटके नहीं, आपका घर गिरे नहीं, आपके घर के लोग परेशान ना हो? तो मत्स्य भगवान की बातों को जरूर सुनिएगा। मत्स्य भगवान कहते हैं जो अपना घर मकान बनवाना चाहता है, नींव खुदवाने के समय वो एक तांबे का लोटा ले ले, जो कोरा हो, नया हो, उसमें कोई छेद ना हो, उसको पूरा का पूरा जल से भर ले और सात प्रकार के अंडा डाल ले और एक फूल डाल ले और एक साबुत हल्दी डाल ले, क्योंकि हल्दी डालने से आपके मकान बनाने में कोई बाधा नहीं आएगी, आपका मकान बिना किसी रुकावट के पूरा का पूरा बन जाएगा। फिर उसमें एक सुपारी डाल लें, फिर उसमें एक चांदी का सिक्का डाल लें और पंच पल्लो लगाकर एक नाग नागिन के जोड़े को डाल दें। फिर किसी लाल कपड़े से उस पूरे के पूरे कलश को ढक करके फिर उस कलश को सीधा का सीधा नींव में गाड़ दीजिए। फिर उसके ऊपर पांच ईंटें लगाई जाती हैं, क्योंकि पांच ईंटों से पांच तत्वों के दोष समाप्त हो जाते हैं, इसलिए पांच ईंटें लगाई जाती हैं। क्यों? क्योंकि उसमें एक ईंट धरती माता के नाम की है, दूसरी ईंट जल के लिए, तीसरी ईंट अग्नि के लिए, चौथी ईंट हवा के लिए और पांचवी आकाश के लिए। ये पांच ईंटें का प्रभाव इतना है कि जब ये धरती यानी नींव में पूजन में रखी जाती हैं तो जो घर बनता है उसकी दीवारों में कभी दरार नहीं पड़ती, उस घर में कभी अग्नि का प्रकोप नहीं होता और उस कलश में नाग नागिन के जोड़े और इन पांच ईंटों का इतना बड़ा महत्व है कि उस घर पर कभी बाढ़ आ जाए या उस घर के किनारे बाढ़ आ जाए, पानी अधिक मात्रा में भर जाए तो बिल्डिंग गिरती नहीं है। आसमानी बिजली का प्रकोप हो तब भी वो घर ध्वस्त नहीं होता है। इतना बड़ा प्रभाव होता है नींव पूजन में इन चीज़ों को ध्यान में रखने से, क्योंकि सर्प को काल का प्रतीक माना जाता है और कहते हैं कि ऐसे घर में कभी ऐसा समय नहीं आता जहां कभी कोई आत्महत्या करके मरे या अकाल मृत्यु मर जाए। भूमि पूजन में इन पांच ईंटों का इस कलश के अंदर नाग नागिन के जोड़े का इतना बड़ा प्रभाव है। वहीं वास्तु पूजन में एक बेहद महत्वपूर्ण बात बताई गई है। कहा गया है कि भूल कर भी मंगलवार के दिन फावड़ा मत लगाना नींव खोदने में, क्योंकि उस दिन धरती माता सोई हुई होती हैं। यदि मंगलवार के दिन आप फावड़ा लगवा देते हैं, नींव खुदवा देते हैं, तो उस घर की दीवारें बहुत जल्द चिटक जाती, वो घर बहुत जल्दी ढह जाता है। कहते हैं मंगलवार के दिन किसी पेड़ को भी ना लगाएं, क्योंकि उस दिन धरती माता सोई हुई होती हैं। आप कोई कुआं, समरसेबुल, किसी चीज़ की बोरिंग करवाते हैं तो भी मंगलवार के दिन खुदवाई ना शुरू करें। वहीं मत्स्य भगवान ने नींव खुदवाने के लिए कुछ अच्छे दिन भी बताए हैं, जैसे सोमवार, बुधवार, गुरुवार, शुक्रवार। ये बहुत अच्छे दिन हैं आपके घर के लिए, आपके परिवार के लिए, आपकी उन्नति के लिए। वहीं कुछ नक्षत्र भी होते हैं जो नींव पूजन में बेहद आवश्यक होते हैं, जैसे यदि ग्रह के आरंभ में रोहिणी, मृगशिरा, पुष्य, हस्त, चित्रा, स्वाति, अनुराधा, उत्तरा फाल्गुनी, उत्तरा भाद्रपद, इन नक्षत्रों में यदि आप भूमि पूजन करेंगे तो बहुत ज़्यादा शुभकारी होगा।
आपके लिए और आपके घर परिवार के लिए। मत्स्य भगवान ने कुछ पक्ष भी बताए हैं। यदि पक्ष देखें तो गृह निर्माण में कृष्ण पक्ष की षष्ठी तिथि से लेकर शुक्ल पक्ष की षष्ठी तिथि तक ये तिथियां त्याग दें, यानी इतने दिन ना गृह निर्माण करें ना भूमि पूजन करें, ये पक्ष अच्छे नहीं होते। तो कौन से पक्ष अच्छे हैं? तो सीधे तौर में यह समझें तो शुक्ल पक्ष की सप्तमी से लेकर कृष्ण पक्ष की पंचमी तक महायोग होता है, बहुत शुभ मुहूर्त होता है नींव पूजन का। वहीं कुछ तिथियां भी बताई गई हैं, जैसे अमावस्या, चतुर्थी, नवमी, चौदस, ये रिक्ता तिथियां हैं जो भूमि पूजन के लिए बहुत अच्छी नहीं मानी जाती हैं। तो उम्मीद करते हैं कि हमारे द्वारा दी गई जानकारी आपको अच्छी भी लगी होगी और समझ में भी आई होगी। हर हर mahadev.